हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की इस नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार बेल्ट्रॉन DEO, जिसमें आपका साठ साठ क्वेश्चन 23 सितंबर से लेकर 25 सितंबर तक जो आपके दोनों शिफ्ट में पूछे गए थे, उन्हीं सभी क्वेश्चनों का यहाँ पे हम सटीक आंसर आपको बताने वाले हैं और क्वेश्चनों का यहाँ पे सटीक रिव्यू करने वाले हैं। दोस्तों ए टू जेड जितने प्रश्न हमें मिले हैं उन सभी प्रश्नों का यहाँ पे हम सटीक विश्लेषण के साथ आपको उसका उत्तर बताने वाले हैं। अगर दोस्तों आप अपना एग्जाम 23 सितंबर से लेकर 25 सितंबर के बीच किसी भी शिफ्ट में और किसी भी दिन आप दिए हो तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना कुछ देरी के हुए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों के बीच जरूर शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों जिन अभ्यर्थियों का एग्जाम आने वाले किसी भी एग्जाम डेट्स में है वो अभ्यर्थी इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और ये नोट कीजिएगा कि बिहार बेल्ट्रॉन आपका पिछले शिफ्ट में किस तरह का प्रश्न आपका पूछा था। अभ्यर्थियों के द्वारा बताया जा रहा है कि इस बार के बिहार बेल्ट्रॉन DEO के एग्जाम में जो आपके सबसे ज्यादातर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वही आपका question M S X M S Word से पूछे जा रहे हैं, एम एस वर्ड से, एम एस पावर पॉइंट से पूछे जा रहे हैं और आपके क्वेश्चंस जो है एक नया टॉपिक बन गया जो सबका मेल मर्ज, मेल मर्ज से आपका पूछे जा रहे हैं और बाकी क्वेश्चन आपके इंटरनेट से पूछे जा रहे हैं। इसके बाद फंडामेंटल कुछ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। दोस्तों जो भी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो सभी क्वेश्चंस आपके थ्योरेटिकल बेस्ड क्वेश्चंस आपके पूछे जा रहे हैं, यानी कि जो आपके क्वेश्चंस और कुछ क्वेश्चंस जो है आपके प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपका किस टाइप का प्रश्न आपका 23 सितंबर से लेकर 25 सितंबर के बीच आपका दोस्तों प्रश्न को पूछा गया था। दोस्तों यह क्वेश्चन आपका पूछा गया था एम एस पावर पॉइंट से, ठीक है। क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। एम एस पावर पॉइंट 2016 में आप टिप्पणियों के फलक को डैश मेनू में डैश मेनू से दिखाई दे सकते हैं, यानी कि आपको बताना है कि एम एस पावर पॉइंट में आप टिप्पणियों यानी कमेंट्स के फलक को डैश मेनू से आप दिखाई दे सकते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो सकेगा रिव्यू मेनू, ठीक है। रिव्यू मेनू के अंतर्गत ये आपका दोस्तों कमेंट सेक्शन आपका दिखाई देता है। जैसे कि आप लोग दोस्तों यहाँ पे स्क्रीनशॉट में देख रहे हैं, यहाँ पे ये आपका पावर पॉइंट का स्क्रीनशॉट है, आपका ये रिव्यू टैब। रिव्यू टैब में जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे न्यू कमेंट का ऑप्शन आया होगा, ये आपका कमेंट सेक्शन ग्रुप के अंतर्गत आता है। न्यू कमेंट ये आपका रिव्यू टैब के अंतर्गत आपका दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अभ्यर्थियों के द्वारा बताया जा रहा है कि जितने भी क्वेश्चंस आपके पूछे जा रहे हैं सभी क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो जिन अभ्यर्थियों का भी एग्जाम नहीं हुआ है वो अभ्यर्थी ज्यादातर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे फोकस करें, उनका दोस्तों एग्जाम आसानी से निकल जाएगा क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बेस्ड आपके पूछे जा रहे हैं और क्वेश्चंस की लेवल की बात करें तो इजी टू मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका दोस्तों पूछा गया था आपका मेल मर्ज से। देखिए मेल मर्ज भी आपका एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बन गया है, जहां से आपके चार से पांच क्वेश्चन आपके प्रत्येक शिफ्ट में आपके पूछ लिए जा रहे हैं, तो इसलिए आपको मेल मर्ज भी आपको करना होगा। देखिए एम एस वर्ड दो हज़ार सोलह में मेल मर्ज में मेलिंग के लिए प्राप्तकर्ता की मौजूद सूची में डैश आपका मौजूद होती है। आपको बताना है कि एम एस वर्ड दो हज़ार सोलह के मेल मर्ज में मेलिंग के लिए प्राप्तकर्ता की मौजूद सूची में आपके क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए आपको एम एस वर्ड को ओपन करना है, इसके बाद मेलिंग ग्रुप में जाना है, इसके बाद दोस्तों सिलेक्ट रिसिप्ट करना है, इसके बाद यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट, ठीक है। इसका प्रोसेस दोस्तों देखिए, जैसे कि आप लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट में देख रहे हैं, ये आपका मेलिंग ग्रुप हो गया। इसके बाद हम आएंगे कहाँ पे, सिलेक्ट रिसिप्ट पे आएंगे, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देखते हैं आंसर में सिलेक्ट रिसिप्ट पे दोस्तों क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट, यही यही प्रोसेस दोस्तों आपको करना है ताकि आपको मेलिंग के लिए प्रत्येक मौजूद की सूची आपको दिखाई दे दे, ठीक है। तो राइट आंसर आपका दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर एक यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, इससे पहले दोस्तों अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह हम सभी क्वेश्चनों का यहाँ पर डिटेल्स में दोस्तों आपको बताने वाले हैं ताकि आपका क्वेश्चन यहाँ से पूछे तो क्वेश्चन आपका छूट ना जाए, ठीक है। क्वेश्चन देखिए अगला कि इंसर्ट मेनू से पूछा गया कि इंसर्ट मेनू में इलेक्ट्रेशन ग्रुप के तहत निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शेप्स का एक वैध प्रकार नहीं है, ठीक है। आपको बताना है कि शेप का जो आपका एक वैध प्रकार नहीं है। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन कितने अंदर से आपका पूछा गया है। अगर जो अभ्यर्थी इस क्वेश्चन ये प्रैक्टिकली करके नहीं देखे होंगे वो इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दे सकते, केवल तुक्का मार सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, देखिए सबसे पहले हमें इंसर्ट मेनू के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो आप इंसर्ट मेनू के जब अंतर्गत आएंगे तो इसमें कौन सा ग्रुप में जाना है, हमें इलेक्ट्रेशन ग्रुप के अंतर्गत जाना है। तो इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आपका इलेक्ट्रेशन ग्रुप है। इलेक्ट्रेशन ग्रुप के अंतर्गत आपको शेप्स में जाना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे हम शेप्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखिए क्या आएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें कौन कौन से है, रिसेंटली यूज, जो हमने रिसेंटली यूज किया हुआ है, ठीक है। इसमें आपका लाइन आता है, रेक्टेंगल आता है, बेसिक शेप आता है, ब्लैक एरो आता है, इसके बाद क्लॉक आता है, स्टार एंड बैनर्स आता है, फ्लो चार्ट्स आता है, इक्वेशन और शेप्स आते हैं और ब्लॉक एरोज आते हैं। लेकिन आप देख सकते हो कि कहीं भी आपका पाई चार्ट का ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिया गया। लाइंस था आपका, ब्लैक एरो था आपका, रेक्टेंगल था, लेकिन पाई चार्ट इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। तो इसी तरह के क्वेश्चन दोस्तों आपके पूछा जा रहा है, पूरे डिटेल्स के साथ आपको पूछा जा रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, जब आप एम एस वर्ड दो हज़ार सोलह शुरू करते हैं तो डैश आमतौर पर उपयोग किए जाने वाले आदेशों के लिए आइकन प्रदान करता है, जैसे कि सेव और आपका अनडू, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाए क्विक एक्सेस टूल बार, ठीक है। राइट आंसर आपका हो जाए क्विक एक्सेस टूल बार। आप लोग जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये आपका दोस्तों हो गया ओपन, ये यही आपका पूछ रहा है, यही आपका दोस्तों कौन से क्विक एक्सेस टूल बार है, ठीक है।
यहाँ पे ये आपका दोस्तों सेव का ऑप्शन है, ये आपका अनडू का ऑप्शन है, ठीक है। ये आपका दोस्तों जो दिखाया था ऐसे तीर वाला, ये आपका रेडो है और ऐसे तीर वाला आपका दोस्तों अंडो है। ये आपका दोस्तों दिख रहा है आपका सेव का ऑप्शन है। इसी के अंतर्गत आपको दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अंडो, रेडो, इसके बाद और कुछ यहाँ पे दिए रहते हैं। बाकी दोस्तों होम टैब के अंतर्गत आप क्लिप बोर्ड में देख सकते हैं पेस्ट, कट, कॉपी, ये आपका पेंटर का साइन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में डैश सूची का उपयोग तब किया जाना चाहिए जब कई संबंधित आइटम्स हो, लेकिन जिस क्रम में उन्हें पढ़ा जाता है वह रीडर के लिए ज़्यादा मायने नहीं रखता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका दोस्तों बुलेट्स हो जाएगा, ठीक है। बुलेट्स जब हम यूज करते हैं तो पढ़ने में कोई इसका मायने ज़्यादा नहीं रखता है, इसका कोई यहाँ पे आकार थोड़ा सी आपका अच्छा यहाँ पे दिखता है, जैसे कि आप यहाँ पे आप बुलेट्स देख सकते हैं, इसी बुलेट्स की यहाँ पे दोस्तों बात कही जा रही है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखिए, अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर दोस्तों के बीच जरूर शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों अगर आपको इसकी पीडीएफ की जरूरत हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ऐड हो सकते हैं, लिंक पीडीएफ के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहां से जाकर आप पीडीएफ प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, एमएस पावर पॉइंट 2016 में निम्नलिखित में से कौन पेस्ट ड्रॉप डाउन सूची के तहत एक वैध विकल्प आपका नहीं है? आपको बताना है कि पावर पॉइंट सूची के अंतर्गत आपका एक वैध विकल्प नहीं है। तो इसका दोस्तों राइट आंसर हो, हो जाएगा आपका use new formatting, use new formatting दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लेबल ऑप्शंस यानी कि डायलॉग बॉक्स में निम्न में से किसे नहीं चुना जा सकता है? तो किसको नहीं चुना जा सकता है आपका दोस्तों डायलॉग बॉक्स में से? देखिए डायलॉग बॉक्स में से आपको नहीं चुना जा सकता, पर डाटा का स्रोत जो होता है यानी डाटा का सोर्सेज जो होता है उसको यहाँ पे हमें नहीं चुना जा सकता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन तीन होगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कि निम्नलिखित में से कौन सा पेज मार्जिन का एक प्रकार है, ठीक है। आपको बताने कि पेज जो आपका मार्जिन होता है, जैसे कि हम प्रिंट किसी भी चीज़ को निकालते हैं उसको पेज मार्जिन किया जाता है, तो उसका एक प्रकार होता है आपका शीर्ष यानी कि टॉप, ठीक है। इसका आपका एक हो जाएगा आपका टॉप, ठीक है, इसको भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन आपका एम एस एक्सेल से, एक्सेल 2016 में इलेक्ट्रेशन ग्रुप में निम्नलिखित में से किस टैब में आपका शामिल होता है? तो जैसे कि मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बता दिया कि इलेक्ट्रेशन ग्रुप जो होता है आपका इंसर्ट मेनू के अंतर्गत आता है, इसके अंतर्गत आपके शेप्स होते हैं, आपके बहुत से आपके टाइप्स इसके अंतर्गत पाया जाता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा इंसर्ट, जैसे कि आप देख सकते हैं ये इलेक्ट्रेशन हो गया, ये आपका इंसर्ट टैब हो गया, ये आपका इलेक्ट्रेशन ग्रुप हो गया, ठीक है। नीचे वाला ग्रुप होता है, ऊपर वाला टैब होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं कैसा पूछा गया था कि एम एस वर्ड 2016 में किसी तालिका में कॉलम की न्यूनतम और अधिकतम संख्या क्या होनी चाहिए, ठीक है। तो न्यूनतम जो आपके होने चाहिए दोस्तों आपका एक होनी चाहिए और अधिकतम की दोस्तों बात करें तो आपका 63 आपका होना चाहिए। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, इंटरनेट एड्रेस, ये आपका इंटरनेट का एड्रेस है, में मौजूद शब्द आपका एच टी टी पी निम्नलिखित में से आपको क्या दर्शाता है? आपको बताना है कि जो आपका एच टी टी पी होता है वह क्या दर्शाता है। तो यह दोस्तों यही दर्शाता है कि इस आइटम को देखने के लिए प्रयुक्त प्रोटोकॉल का प्रकार, यानी कि the type of protocol use to view this item, ठीक है। इसका होता है कि इस आइटम को देखने के लिए प्रयुक्त प्रोटोकॉल का यह प्रकार है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं कि एक्सेल से पूछा गया था कि एक्सेल के 2016 में वर्कबुक में मौजूद और अगली सीट को सिलेक्ट करने के लिए निम्न में से कौन सी शॉर्टकट कुंजी का उपयोग आपका दोस्तों किया जाता है। तो आपको बताना है कि शॉर्टकट कुंजी का उपयोग दोस्तों किया जाता है। इसमें control plus shift plus page down हो जाएगा आपका, कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस आपका पेज डाउन, राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका एक्सेल से कि एक्सेल के 2016 में स्मार्ट आर्ट टैब में कौन सा दोस्तों आपका मौजूद होता है। स्मार्ट आर्ट टैब में दोस्तों आपका मौजूद कौन कौन से ग्रुप आपका होते हैं ये आपको बताना है। तो ये दोस्तों स्मार्ट आर्ट जो आपका टैब होता है ये आपका इंसर्ट में मौजूद होता है। कहाँ पे? इंसर्ट, ठीक है। ये हमने कितने बार आपको करा दिए हैं क्वेश्चन में। जैसे कि आपका इंसर्ट हो गया, ये आपका इलेक्ट्रेशन ग्रुप हो गया, इसी के अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं कि इलेक्ट्रेशन आपका ग्रुप हो गया, इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका स्मार्ट आर्ट ये आपका होता है। इस, इसमें आपका पिक्चर, शेप्स, आइकन्स भी आपको पाए जाते हैं। तो यहाँ से एक नए क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ ही लिए जाते हैं। ये दोस्तों वीवीआई टॉपिक है, ठीक है। दोस्तों जैसे कि क्वेश्चन देख रहे हैं ये आपका मेलिंग से पूछा गया था कि एम एस वर्ड 2016 में ग्रुप मेलिंग के लिए मेल मर्ज में निम्नलिखित में से कौन सा दस्तावेज एड्रेस किए एनवेलप को प्रिंट करता है, ठीक है। तो दोस्तों अभ्यर्थियों के द्वारा यहाँ पे जो बताया गया था उसी के आधार पर दोस्तों हमने ये क्वेश्चन आपका लेकर आए हुए हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका वर्ड से पूछा गया था मेलिंग सेक्शन से, तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा एनवेलप, ठीक है, यानी कि एनवेलप हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके एम एस वर्ड में यानी कि वर्ड में, ठीक है, वर्ड में जो आपका टैब होता है उसमें कौन कौन से होते हैं, फाइल होता है, होम पेज होता है, इंसर्ट होता है, ड्रॉ होता है, डिजाइन होता है, लेआउट होता है, रेफरेंस होता है, इसके बाद आपका मेलिंग होता है, ठीक है। मेलिंग सेक्शन में ही आपका यहाँ पे जो आपका एनवेलप का ऑप्शन होता है, इसी से दोस्तों आपका क्वेश्चन पूछा गया। आप देख सकते हैं कितने अंदर से इस क्वेश्चन को उठाया गया कि वहां से आपको बताना है कि कौन सा दस्तावेज एड्रेस को किए गए एनवेलप को यहाँ पे प्रिंट करता है, यानी कि प्रिंट आपको बताना है। तो एनवेलप ऑप्शन, इसके बाद यहाँ पे दोस्तों प्रिंटिंग यहाँ पे ऑप्शन आपका दिया हुआ है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन दोस्तों आपके बिहार बेल्ट्रॉन DEO में दोस्तों पूछा जा रहा है। देख सकते हैं कितने अंदर से क्वेश्चन आपका पूछा जा रहा है। एक महिला एम एस एक्सेल में एक चार्ट बनाना चाहती है जो उसके मासिक व्यय को प्रदर्शित, सॉरी उसके मासिक व्यय को प्रतिशत में प्रदर्शित करता है। तो निम्नलिखित में से किस प्रकार का चार्ट का वो सबसे उपयुक्त रहेगा, यानी कि कौन सा चार्ट सबसे आपका बेटर रहेगा। तो दोस्तों बार चार्ट उतना बेटर नहीं रहेगा, हायरार्की चार्ट उतना बेटर नहीं रहेगा, सबसे ज्यादा बेटर चार्ट रहेगा तो आपका पाई चार्ट यहाँ पर दोस्तों आपका उनके लिए बेटर रहने वाला है।
अगला क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन पर बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ऐड हो सकते हैं, जिसका लिंक हम अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा देंगे। वहां से जाकर आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में दोस्तों ऐड हो सकते हैं, वहां आपको तरह तरह के पीडीएफ दोस्तों प्रोवाइड कराई जाएगी, ठीक है। किसी वर्ड 2016 फाइल में किसी फर-, सभी फॉर्मेटिंग को साफ करने के लिए, सॉरी, साफ करने का कार्य किस मेनू में आपका होता है? तो दोस्तों आपका होम मेनू में होता है। ये सही फॉर्मेटिंग आपका होम मेनू के अंतर्गत आता है, ठीक है। अगर देखिए एक्सेल 2016 में हम किस मेनू में रोज एंड यानी कि रो एंड कॉलम को हाइड एंड अनहाइड कर सकते हैं, तो ये भी ऑप्शन आपका दोस्तों होम पेज के अंतर्गत आता है, ठीक है। अगला देखिए, हम एक्सेल में 2016 सीट में किसी चयनित सेल की रो हाइट कैसे सेट कर सकते हैं। इसका दोस्तों एक्सेल 2016 में वर्कशीट में चयनित सेल में दोस्तों रो और हाइट को कैसे हम सेट कर सकते हैं। होम मेनू के सेल ग्रुप में फॉर्मेटिंग फंक्शन में जाकर सेल साइज में रो हाइट को चयन कर दोस्तों यहाँ पे हम उसको फिट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों कि वर्ड से क्वेश्चन कि वर्ड में मेल मर्ज के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका सही है। आपको बताने कि वर्ड में मेल मर्ज में कौन सा कथन यहाँ पर आपका सही दिया गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, हम ईमेल संदेश के विषय बॉक्स में मर्ज फील्ड का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पे इसका right answer option number C दोस्तों हो जाएगा। देखिए एक्सेल के 2016 में फार्मूला को कॉपी पेस्ट करते समय सिर्फ फार्मूला को कॉपी करने के लिए पेस्ट स्पेशल वाले निम्नलिखित में से किस विकल्प का उपयोग किया जाता है। आपको बताने कि पेस्ट स्पेशल वाले में फार्मूलाज का उपयोग किया जाता है, यानी कि फार्मूलाज यानी आपका सूत्र का उपयोग आपको दोस्तों किया जाता है, सूत्र, ठीक है, फार्मूलाज का उपयोग आपका किया जाता है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। अगला देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए एमएस पावर पॉइंट में स्लाइड सॉर्टर व्यू का उपयोग किया जा सकता है, ठीक है। आपको बताना है कि किस उद्देश्य के लिए आपको स्लाइड सॉर्टर व्यू का उपयोग किया जाता है। देखिए स्लाइड सॉर्टर व्यू का उपयोग आपको स्लाइड से आसान यानी कि आसानी से स्लाइड को पुनः व्यवस्थित करने के लिए किया जाता है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर फोर में दिया गया कि आसानी से स्लाइड्स को पुनः व्यवस्थित करने के लिए आपका दोस्तों किया जाता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन फोर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, एम एस वर्ड 2016 में डॉक्यूमेंट के शीर्ष टॉप तक जाने यानी कि मूविंग के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का आपका दोस्तों प्रयोग किया जाता है। आपको बताना है कि एम एस वर्ड में शीर्ष यानी कि टॉप तक जाने के लिए कौन सा शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है किया जाता है। तो कंट्रोल पर अगर होम मारेंगे तो यहाँ पर डायरेक्ट हम सीधे टॉप पे आप पहुंच जाएंगे, ठीक है। अगला देखिए, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2016 में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प स्लाइड लेआउट का चयन करने हेतु एक वैध चरण आपका दोस्तों नहीं है। आपको बताना है कि स्लाइड लेआउट का आपका एक वैध चरण नहीं है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में आपको बताना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपको दोस्तों हो जाएगा रिव्यू, लेआउट, ऑफिस थीम्स, ठीक है। रिव्यू के बाद लेआउट, इसके बाद ऑफिस थीम्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका गलत है इसलिए आपका सही है, ठीक है।
अगला विंडोज एक्सपी से, ठीक है दोस्तों, आपका विंडोज विंडोज एक्सपी से ये आपका क्वेश्चन एक पूछ लिया जाता है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो देखिए विंडोज एक्सपी में स्टार्ट मेनू पर क्लिक करके कंट्रोल पैनल पर क्लिक करने से सिस्टम ऑप्शन प्रस्तुत होता है। इस विकल्प पर डबल क्लिक करने पर सिस्टम का प्रॉपर्टीज प्रस्तुत होता है। तो निम्नलिखित में से कौन सा टैब आपका सिस्टम प्रॉपर्टीज विंडो में आपका विद्यमान नहीं होता है, ठीक है। तो आपका इसमें सॉफ्टवेयर जो होता है, सॉफ्टवेयर ये आपका विद्यमान नहीं होता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं कि विंडोज एक्सपी से ही पूछा गया है कि स्टार्ट मेनू में माई पिक्चर्स विकल्प पर क्लिक करने पर निम्नलिखित में से किसकी सूची आपका प्रदर्शित होती है। तो आपको इस स्टार्ट मेनू में आपको बताना है, ठीक है। तो यह दोस्तों तत्कालिक प्रयोगकर्ता के द्वारा प्रयुक्त चित्र अथवा फोटो, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 में किसी दस्तावेज को आवर्धित करके दिखाने के लिए निम्नलिखित में से किन चरणों का आपका प्रयोग किया जाता है, यानी कि आवर्धित करके आपको दोस्तों दिखाना है तो उसमें आपको गो टू व्यू और सिलेक्ट जूम किया जाता है, ठीक है। गो टू व्यू या इसके बाद सिलेक्ट जूम, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखिए कि माइक निम्नलिखित में से कौन सा सिस्टम विशिष्ट स्याही से मुद्रित विशिष्ट अक्षरों को आप पढ़ सकते हैं, यानी कि आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिस्टम विशिष्ट स्याही से मुद्रित विशिष्ट अक्षरों को पढ़ सका पढ़ सकते हैं। तो मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकग्निशन इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो आपका ऑप्शन नंबर दो में दिया गया, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकग्निशन, ठीक है, इसको भी याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में यदि सेल बी एट से लेकर एफ एट से क्रमशः एक दो तीन चार पाँच मान उपस्थित हैं तो काउंट का फॉर्मूला लगाकर क्या फॉर्मूला क्या परिमाण इसका दोस्तों निकाल सकते हैं। दोस्तों एक्सेल में अब जब हम इस रो पे जाके काउंट का फॉर्मूला लगाएंगे तो आपका राइट आंसर आपका पाँच निकल कर यहाँ पे आ जाएगा, फाइव निकल के आएगा, ठीक है। अगला देखिए विंडोज एक्सपी में विंडोज एक्सप्लोरर का प्रयोग करते समय फाइलों के प्रबंधन के दौरान अक्रमागत फाइल अथवा फोल्डर को सिलेक्ट करने हेतु निम्नलिखित में से किन कुंजियों का उपयोग आपका किया जाता है। तो आपको बताना है कि विंडोज एक्सपी में किस कुंजियों का आपका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों कंट्रोल का किया जाता है, ठीक है, कंट्रोल सी टी आर एल, ठीक है, राइट आंसर आपका सी टी आर एल हो जाएगा, कंट्रोल, ठीक है। अगला question H T T P W dot N I O S A C dot in नामक इंटरनेट एड्रेस पर ध्यान दें कि आपका एन आई ओ एस नाम निम्नलिखित में से किसे संदर्भित करता है। तो दोस्तों जो आपका एन आई ओ एस नाम है ना, एन आई ओ एस, ये आपका डोमेन को, ये आपका डोमेन का नाम है, ठीक है। किसका नाम है दोस्तों, ये आपका डोमेन का नाम है, तो राइट आंसर आपका डोमेन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2016 में स्क्रैच से एक नई प्रेजेंटेशन तैयार करने हेतु डिफॉल्ट रूप से निम्नलिखित में से किस विकल्प का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों डिफॉल्ट रूप से आप ब्लैंक प्रेजेंटेशन यानी कि ब्लैंक प्रेजेंटेशन का आपका उपयोग किया जाता है, ब्लैंक, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर सिस्टम की कार्यात्मक को नियंत्रण करने हेतु निम्नलिखित में से किस विकल्प का प्रयोग किया जाता है? आपको बतानी कंप्यूटर सिस्टम की कार्यात्मक को नियंत्रण करने हेतु निम्नलिखित में से किस विकल्प का प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है, सिस्टम सॉफ्टवेयर का दोस्तों प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए कि प्लाटर जो एक आई ओ उपकरण है का प्रयोग डैश के हेतु आपका किया जाता है। इसका उपयोग दोस्तों आपका किया जाता है कागजों पर ग्राफिक आउटपुट निर्माण करने हेतु, ठीक है। तो जो आपका ऑप्शन नंबर दो में दिया गया कागजों पर ग्राफिक आउटपुट निर्माण करने के लिए आपका किया जाता है प्लॉटर का, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से क्या सामान्यतः एक कंप्यूटर अथवा कोई उपकरण है जो कि अन्य कंप्यूटर एवं उनके प्रयोगकर्ताओं को सूचना तथा सुविधाएं प्रदान करने हेतु कंप्यूटर नेटवर्क से जुड़ जाता है? तो इसका दोस्तों राइट आंसर आपका हो जाएगा नेटवर्क होस्ट, ठीक है, जो आपका ऑप्शन नंबर एक में दिया गया, यानी कि ऑप्शन नंबर ए में दिया गया नेटवर्क होस्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल से 2016 में मुद्रा चिन्ह होम मेनू में डैश के ग्रुप में आपका दोस्तों मौजूद होता है। जो आपका मुद्रा का चिन्ह है दोस्तों आपको बताना है, ये आपका दोस्तों जो होता है ये आपका नंबर के जो आपका ग्रुप होता है नंबर, ठीक है, नंबर वाला, इसी के अंतर्गत ये दोस्तों आपका मुद्रा का चिन्ह आपको आता है, यानी कि रुपए का चित्र आता है, ठीक है, इसको भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक्सेल विंडो के शीर्ष के पास स्थित वह बार जहां आप सेल प्रविष्टियां दर्ज कर एडिट दोस्तों आप कर सकते हैं? तो इसके लिए दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका फार्मूला बार, ठीक है, फार्मूला बार में आप दोस्तों एडिट कर सकते हैं। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा फार्मूला बार। तो दोस्तों ये था कुछ क्वेश्चन जो आपके बिहार बेल्ट्रॉन DEO के एग्जाम में 23 सितंबर से लेकर 25 सितंबर तक पूछे गए थे। जितने दोस्तों ये सब संभावित क्वेश्चन हैं, जितने मिले थे उतने हम आपको प्रोवाइड करा दिए। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार भेज के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ऐड हो जाएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो thanks for watching this video, मिलते हैं आपके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।